दोस्तों, आप सब लोगों को पता ही होगा कि पिछले कुछ सालों से अमेरिका भारत के ऊपर थोड़ा ज़्यादा ही मेहरबान है। दोस्तों, ये वही अमेरिका है जो एक समय तक भारत को साधारण हथियार देने के लिए तैयार नहीं था, और लेकिन अब अमेरिका भारत के ऊपर इतना अधिक मेहरबान है कि अपने सबसे ताकतवर तरीन हथियार भारत को देने के लिए भी अमेरिका तैयार हो जा रहा है। एग्जाम्पल के रूप में अगर देखा जाए तो जेट इंजन जैसे महत्वपूर्ण हथियार के 80 प्रतिशत तक ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के लिए अमेरिका जहां पे तैयार है, तो वहीं पे लगातार खबरों में ये भी दावा किया जा रहा है कि अमेरिका ने अपने फिफ्थ जनरेशन के फाइटर एयरक्राफ्टों का भी Offer भारत के सामने रखा है। पर दोस्तों, इन सभी चीजों से आगे बढ़ के अब अमेरिका के द्वारा भारत के सामने और एक बड़े हथियार का Offer रखा गया। और यहाँ पे दोस्तों, ये हथियार केवल मात्र भारत को अमेरिका बेचना ही नहीं चाहता है, बल्कि अमेरिका इसे भारत में निर्माण करने के लिए भी तैयार है। दोस्तों, मैं यहाँ पे जिस हथियार का बात कर रहा हूँ वो है C one thirty J super Hercules aircraft का, जो कि एक ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्ट के कैटेगरी में जाता है। और रिपोर्ट के मुताबिक अमेरिका के द्वारा इन एयरक्राफ्टों का Offer केवल मात्र एमटीए टेंडर के अंतर्गत भारत के सामने नहीं रखा गया है, बल्कि अब अमेरिका इन एयरक्राफ्टों के लोकल प्रोडक्शन के लिए भी तैयार हो चुका है। और दोस्तों, ये पहली बार ऐसा होगा जब अमेरिका के मिलिट्री ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों को किसी अन्य देश के अंदर निर्माण करने को लेकर इस तरीके का बड़ा Offer किया गया होगा। यहाँ पे दोस्तों, आप लोगों की जानकारी के लिए बता दूं कि पिछले साल ही भारत की तरफ से एयरफोर्स के आवश्यकताओं को देखते हुए एक मेगा टेंडर जारी किया गया था और उस टेंडर को एमटीए टेंडर मतलब मल्टी रोल ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों के टेंडर कहा जाता है। इस टेंडर के अंतर्गत चालीस, साठ या अस्सी एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर भारत की तरफ से तैयारी किया जा रहा है और रिपोर्ट के मुताबिक इसे देखते हुए दुनिया के कई सारे बड़े बड़े कंपनियों के द्वारा अब तक भारत के सामने अपने महत्वपूर्ण हथियारों का Offer रखा जा चुका है, जिनमें ब्राजीलियन कंपनी एम्ब्रेयर के तरफ से जहां पे सी थ्री नाइनटी मिलेनियम एयरक्राफ्टों का प्रस्ताव रखा गया है, तो वहीं पे यूरोपियन कंपनी एयरबस के द्वारा ए फोर हंड्रेड एम और अमेरिकन कंपनी लॉकहीड मार्टिन के तरफ से C one thirty J thirty super Hercules जैसे एयरक्राफ्टों का Offer रखा गया है। पर एमटीए टेंडर को लेकर भारत की तरफ से जो सबसे बड़ा शर्त रखा गया है वो है ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी और मेक इन India इनिशिएटिव का। मतलब दोस्तों, भारत की तरफ से एक बात तो साफ कर दिया गया है कि केवल मात्र उस एयरक्राफ्ट को भारत नहीं खरीदेगा जो कि भारत के आवश्यकताओं को पूरा करने में समर्थ हो, बल्कि उसके साथ साथ एयरक्राफ्टों के ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी और मेक इन India इनिशिएटिव के अंतर्गत इन एयरक्राफ्टों को भारत में भी निर्माण करना पड़ेगा। और दोस्तों, आप लोगों को यह भी पता होगा कि अमेरिका जैसे देश अपने हथियारों के टेक्नोलॉजी को लेकर कितना सेंसिटिव है और किस तरीके से बड़े बड़े देशों तक को अमेरिका के द्वारा हथियारों के टेक्नोलॉजी देने से मना कर दिया गया है। पर ऐसे में जब से खबर यह आया है कि अमेरिका भारत को C one thirty J thirty super Hercules एयरक्राफ्टों का Offer किया है, तब से ही अंदाजा लग रहा था कि अमेरिका भारत को ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के लिए तैयार हो गया है। पर अब ऑफिशियली ये कंफर्म किया जा रहा है कि अमेरिका की तरफ से भारत के सामने इन एयरक्राफ्टों को लोकली मैन्युफैक्चर करने को लेकर भी Offer रखा गया है। हालांकि खाली इतना ही नहीं, बल्कि कुछ मीडिया रिपोर्टों में ये तक दावा किया जा रहा है कि C one thirty J thirty super Hercules जैसे ट्रांसपोर्ट एयरक्राफ्टों के साथ साथ इसके के C-130 टैंकर एयरक्राफ्टों का भी Offer भारत के सामने रखा जा रहा है, जो बेसिकली C-130 का एक ऐसा वेरिएंट है जिसके द्वारा एरियल रिफ्यूलिंग के काम को अंजाम दिया जा सकता है। और आप लोगों को पता ही होगा कि भारत को फिलहाल एरियल रिफ्यूलिंग एयरक्राफ्टों का कितना अधिक आवश्यकता है। दोस्तों, indianairforce के तरफ से जो एमटीए टेंडर को जारी किया गया है, असल में इस टेंडर के अंतर्गत इंडियन एयरफोर्स अपने बेड़े में पुराने हो चुके एंटोनोव ए एन थर्टी टू जैसे एयरक्राफ्टों को रिप्लेस करना चाहता है, जो कि अस्सी के दशक में सोवियत यूनियन से खरीदा गया था। और रिपोर्ट के मुताबिक इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में सौ से भी अधिक एंटोनोव ए एन थर्टी टू जैसे एयरक्राफ्ट है और इसे रिप्लेस करना इसीलिए भी अति आवश्यक बन गया है क्योंकि ये जो एयरक्राफ्ट है ये काफी पुराने होने के साथ साथ रशिया और यूक्रेन के लड़ाई के कारण इन एयरक्राफ्टों के स्पेयर पार्ट्स के सप्लाई में भी इश्यूज आ रहा है। जबकि इस टेंडर के अंतर्गत इंडियन एयरफोर्स की तरफ से काफी भारी भरकम एयरक्राफ्टों को खरीदने को लेकर तैयारी किया जा रहा है, जो कि एंटोनोव ए एन थर्टी टू एयरक्राफ्टों के मुकाबले में अधिक पेलोड को कैरी कर सकेगा। और इससे यह भी अंदाजा लग रहा है कि एमटीए टेंडरों को केवल मात्र एंटोनोव ए एन थर्टी टू को रिप्लेस करने के लिए ही नहीं खरीदा जा रहा है, बल्कि इंडियन एयरफोर्स के क्षमता में कई गुना वृद्धि करने के लिए भी खरीदा जा रहा है। अब दोस्तों इस टेंडर में भारत के सामने जितने भी एयरक्राफ्टों का ऑफर रखा गया है उसमें C one thirty J thirty super Hercules aircraft इसीलिए भी एक स्ट्रॉन्ग दावेदार है क्योंकि भारत के द्वारा ऑलरेडी इन एयरक्राफ्टों का इस्तेमाल किया जा रहा है। रिपोर्ट के मुताबिक भारत असल में इन एयरक्राफ्टों का बाईसवां इस्तेमाल करता देश है, जो कि ऑलरेडी ऐसे बारह एयरक्राफ्टों को खरीद के लंबे समय से इस्तेमाल कर रहा है और इससे इन एयरक्राफ्टों को भारत के द्वारा ऑपरेट करना और आसान हो जाएगा। और अगर मेक इन इंडिया इनिशिएटिव के अंतर्गत अतिरिक्त एयरक्राफ्टों को भारत में तैयार किया जाता है तो नो डाउट इससे इंडियन एयरफोर्स के बेड़े में इस्तेमाल होने वाले एयरक्राफ्टों के भी मेंटेनेंस में भारत को आसानी आएगा। हालांकि इसके अलावा भारत के कई सारे ऐसे कंपनी है जो कि C one thirty super Hercules एयरक्राफ्टों के सप्लाई चेन में जुड़ा हुआ है, जो कि ऑलरेडी इन एयरक्राफ्टों के मेक इन इंडिया इनिशिएटिव में मदद कर सकेगा। हालांकि दोस्तों यहाँ पे आप लोगों के जानकारी के लिए बता दूं कि फिलहाल जो तीन एयरक्राफ्टों का ऑफर भारत के सामने हुआ है उनमें सबसे कम पेलोड कैरी करने वाला एयरक्राफ्ट यही एयरक्राफ्ट है, मतलब लॉकहीड मार्टिन के C one thirty J thirty super Hercules केवल मात्र उन्नीस टन के पेलोड को जहां पे कैरी कर सकता है, तो वहीं पे जो सी थ्री नाइनटी मिलेनियम एयरक्राफ्टों का ऑफर भारत के सामने हुआ है वो छब्बीस टन और ए फोर हंड्रेड एम करीब करीब सैंतीस टन तक पेलोड को कैरी कर सकता है। इसके अलावा तीनों एयरक्राफ्टों में सबसे पुराना डिजाइन सी वन थर्टी एयरक्राफ्टों का ही है। हालांकि जे थर्टी इन एयरक्राफ्टों के सबसे अपग्रेडेड वर्जन है जिसे कि हाल ही में ही निर्माण किया गया है। पर इसके अगर असल डिजाइन को देखा जाए तो द्वितीय विश्व युद्ध के बाद ही इसे तैयार किया गया था, जिसमें कई बार कई सारे बदलाव करते हुए अभी तक इन एयरक्राफ्टों को इस्तेमाल किया जा रहा है। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे अमेरिका भारत के अंदर अपने डिफेंस इक्विपमेंटों का एक बड़ा मार्केट तलाश कर रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ भारत के द्वारा अफ्रीका के अंदर अपना डिफेंस मार्केट का तलाश किया जा रहा है। अब दोस्तों आप लोगों को पता ही होगा कि पिछले कुछ सालों में भारत की तरफ से हथियारों को इंपोर्ट करने से अधिक फोकस हथियारों को एक्सपोर्ट करने के तरफ रखा गया है, जिन कारणों के वजह से आज भारत दुनिया के सबसे बड़े हथियारों के इंपोर्टर लिस्ट से अपने नाम को हटा के दुनिया के हथियारों के एक्सपोर्टर के लिस्ट में अपने नाम को शामिल कर पाया। और दोस्तों प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी का एक बहुत बड़ा संकल्प है कि साल दो हजार।
तक भारत को पांच बिलियन डॉलर के हथियारों को एक्सपोर्ट करने वाले देशों के लिस्ट में शामिल किया जाए। और एक तरीके से आप कह सकते हैं कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी के संकल्प को लेकर डिफेंस मिनिस्टर श्री राजनाथ सिंह के तरफ से काफी बेहतरीन ढंग से काम किया गया है। और दोस्तों पिछले कुछ सालों के अंदर भारत के द्वारा काफी बड़े मात्रा में हथियारों को एक्सपोर्ट भी किया गया है। और इन एक्सपोर्टों को बेसिकली भारत की तरफ से South Asia, South East Asia और इंडियन ओशन रीजन में जहां पे किया जा रहा है, तो वहीं पे रिपोर्ट के मुताबिक अब भारत अपने जो कदम है वो अफ्रीकाई देशों के अंदर भी बढ़ा रहा है और अफ्रीकाई देशों के अंदर जो हथियारों को लेकर एक बहुत बड़ा मार्केट है उससे भी भारत की तरफ से एक्सप्लोर किया जा रहा है। रिपोर्टों के मुताबिक पिछले कुछ सालों में भारत की तरफ से कई सारे अफ्रीकाई देशों के सामने अपने बड़े बड़े हथियारों का जहां पे ऑफर रखा गया है, तो वहीं पे खाली हथियारों का ही ऑफर नहीं बल्कि हथियारों को खरीदने को लेकर soft loan even line of credit देने को लेकर भी प्रस्ताव रखा जा चुका है। इवन दोस्तों देखा जाए तो कई सारे ऐसे अफ्रीकाई देश है जो भारत से हथियारों को खरीदने को लेकर इंटरेस्टेड है, खास करके भारत के द्वारा निर्माण किया हुआ तेजस जैसे हल्के वजन के एयरक्राफ्ट से शुरू करके light combat helicopter Prachand, light utility helicopter, even advance light helicopter से शुरू करके भारत की तरफ से निर्माण किया हुआ आर्टिलरी टैंक और मिसाइल इन लिस्ट में शामिल है। और मिसाइलों में भी अगर देखा जाए तो सबसे अधिक पसंद भारत के आकाश मिसाइल और ब्रह्मोस जैसे मिसाइलों को ही किया जा रहा है। इवन ब्रह्मोस मिसाइलों को देखा जाए तो करीब करीब एक डजन भर ऐसे देश है जो भारत से ब्रह्मोस मिसाइलों को खरीदने को लेकर बातचीत कर रहा है, जबकि रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि भारत के द्वारा डेवलप किया हुआ लगभग अपने सभी स्वदेशी हथियारों को लेकर अफ्रीकाई देशों के सामने एक बेहतरीन ऑफर रखा जा चुका है। इवन दोस्तों पर्टिकुलरली अगर देखा जाए तो भारत के द्वारा नाइजीरिया के अंदर अपने हथियारों को बेचने को लेकर लगातार प्रयास किया जा रहा है। हालांकि इन प्रयासों में भारत को अब तक सफलता नहीं मिला। जबकि दूसरी तरफ अगर अफ्रीकाई देशों को देखा जाए तो इन देशों में कई तरीके के टेंशन है, खास करके उग्रवाद और आतंकवाद का जो टेंशन है उसे लड़ने के लिए इन देशों की तरफ से लगातार प्रयास किया जा रहा है और इन देशों को काफी मात्रा में हथियारों का आवश्यकता है। और दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो इन देशों के सामने आर्थिक रूप में एक चैलेंज भी है, जिन कारणों के वजह से वेस्टर्न देशों के द्वारा डेवलप किया हुआ हथियार इन देशों के तरफ से अफोर्ड नहीं किया जा पा रहा है। और इसी कारण के वजह से पिछले कुछ दशकों से अफ्रीकाई देशों के द्वारा केवल मात्र रशियन और चाइनीज हथियारों को ही खरीदा गया है। हालांकि रशिया के लड़ाई शुरू होने के बाद एक तरीके से इन देशों के सामने सबसे बड़ा चैलेंज रशियन हथियारों को लेकर ही बना हुआ है, क्योंकि अगर इसके बावजूद भी इन देशों के तरफ से हथियार खरीदा जाता है तो नो डाउट इनके ऊपर प्रतिबंध लग सकता है। बाकी रहा चाइनीज हथियार, तो आप लोगों को पता ही होगा कि किस तरीके से चाइना के द्वारा हथियारों के माध्यम से इन देशों को पिछले कई सालों से डेट ट्रैप में फांसा जा रहा था। तो वहीं पे कई सारे देश अब चाइनीज हथियारों से अपने आप को इन कारणों की वजह से तो दूर किया ही है, साथ में चाइनीज हथियार जो क्वालिटी में इतना घटिया होता है इससे भी इन देशों को परेशानी आ रहा है। मतलब भारत एक सुनहरा ऑप्शन का तलाश कर रहा था और अब भारत के सामने वो जो ऑप्शन है वो आ चुका है।
ऐसे में इसी कारण बताया जा रहा है कि भारत के द्वारा लगभग अपने हर तरीके के डिप्लोमेटिक प्रयास चलाया जा रहा है ताकि अफ्रीकाई देशों के अंदर भारत के हथियारों के महत्व को बढ़ाया जा सके और बड़े बड़े हथियारों के डील को भारत अपने कब्जे कर सके। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि आने वाले समय में कौन से अफ्रीकाई देशों के द्वारा भारत से हथियार खरीदा जा सकता है? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।